नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका Rural Startups यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, एक बहुत ही शानदार जानकारी लेकर के हम उपस्थित हैं आपके सामने। पिछले एक साल से जो है rural infrastructure fund, agri infrastructure fund के बारे में जो है हम सुन रहे हैं। बार बार कहीं ना कहीं न्यूज़ में और कहीं ना कहीं आपको नॉलेज में आ ही रहा है पेपर में सभी जगह की agri infrastructure fund declare government ने किया है और इसके अंतर्गत बहुत सारे फ़ायदे जो है गवर्नमेंट हमारे किसानों तक और हमारे एग्रीप्रेन्योर्स तक, Rural Startups तक पहुंचा रही है। इसमें फ़ायदे मैं पुराने वीडियो में बता चुका हूं कि क्या-क्या गवर्नमेंट इसमें करने वाली है। फिर भी मैं आपको एक बार और बता देता हूं। इसमें एग्री इंफ्रास्ट्रक्चर जो फंड है इसमें गवर्नमेंट बहुत सारी चीज़ें लेके आई, जिसमें तीन परसेंट इंटरेस्ट सबवेंशन का भी जो है इसमें प्रोविज़न है। तीन परसेंट कोई भी सात साल तक का लोन और दो करोड़ तक की लिमिट का जो लोन है सात साल तक का, उसमें जो है गवर्नमेंट बोल रहा है कि हम तीन परसेंट का इंटरेस्ट की छूट देंगे। सी जी टी एस एम ई की फ़ीस जो है वो हम गवर्नमेंट इसके अंदर बियर करेगा। ये सारे जो है इसके अंदर फ़ायदे, सब्सिडी बहुत सारी हैं कोल्ड स्टोरेज के लिए, वेयर हाउसेस के लिए, साइलोस के लिए, इन सब के लिए जो है इसमें प्रोविज़न है दोस्तों। तो ये इसके फ़ायदे हैं। लो, लोगों ने इसमें जो है एप्लीकेशन डालना चालू कर दिया, बहुत सारे प्रोजेक्ट सेंक्शन हो चुके हैं। गवर्नमेंट ने जो है इसका ऑनलाइन आवेदन का पोर्टल भी बना करके दे दिया है और अब जो है इसमें सारे आवेदन और सारे एप्लीकेशन जो है वो ऑनलाइन होने वाले हैं। तो दोस्तों, हम इसी को लेकर के आए हैं कि किस तरीके से इसमें एप्लीकेशन की जाए और कैसे इसमें एप्लीकेशन हो रही है, क्या-क्या चीज़ें हैं, वो सारी जो है हम इस वीडियो में लेकर के आए हैं दोस्तों। तो रिक्वेस्ट है, बहुत अच्छी जानकारी, आप इसको पूरा देखें और इसका लाभ लें और जानकारी अच्छी लगे तो आप जो है इसको लाइक करें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें दोस्तों। देखते हैं इस पूरे वीडियो में क्या है। हम जो स्टेप इसमें कवर करने वाले हैं दोस्तों, तो उसमें सबसे पहला है कौन-कौन लोग जो हैं वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं, कौन एलिजिबल लोग हैं, हु कैन अप्लाई, कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं, पात्र परियोजनाएँ मतलब कौन-कौन से प्रोजेक्ट जो हैं वो एग्री इंफ्रा फंड में एलिजिबल हैं, वो वाले प्रोजेक्ट की जानकारी इसके अंदर दे रहे हैं। बैंक या संस्था मतलब कौन सी बैंक, कौन से प्राइवेट इंस्टीट्यूशन, एन बी एफ सीज कौन सी है जो इसमें एलिजिबल है, जो लोन दे सकते हैं, जिनको एग्री इंफ्रा में कवर किया जाएगा। और उसके बाद में सबसे लास्ट में हम कैसे आवेदन, ऑनलाइन आवेदन किए जाते हैं, वो सारी चीज़ें इस वीडियो में देखने वाले हैं दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सबसे पहले हम देखते हैं दोस्तों कि कौन अप्लाई कर सकता है। तो अप्लाई करने में गवर्नमेंट ने इसमें क्लियर उसकी साइट पे दे रखा है, पूरी लिस्ट बना के दे दी है कि साहब ये लोग हैं जो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहला नाम उन्होंने लिखा है फार्मर का, किसान जो है वो इसमें अप्लाई कर सकता है। सेल्फ हेल्प ग्रुप जो है एस एच जी वो कर सकते हैं। एग्री इंटरप्रेन्योर्स जो है, जो एग्री बिजनेस कर रहे हैं, एग्री इंटरप्रेन्योर्स हैं, वो इसमें कर सकते हैं। जो Rural Startup कर रहे हैं, जो चालू कर रहे हैं, वो इसमें आवेदन कर सकते हैं। Primary agriculture credit society PACS जो हैं वो इसके अंदर एप्लीकेशन कर सकती हैं। मार्केटिंग कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ वो इसमें एप्लीकेशन कर सकती है। और फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन जो कि एफ पी ओ एक बहुत ही शानदार कॉन्सेप्ट अभी जो है चल रहा है, वो लोग इसके अंदर अप्लाई करके अपना फ़ायदा ले सकते हैं। ये हैं वो लोग जो कौन अप्लाई कर सकते हैं।
अब अगला हम दोस्तों देखते हैं कि इसमें कौन कौन से प्रोजेक्ट जो है वो एलिजिबल है। इसमें प्रोजेक्ट में उन्होंने जो है बहुत सारे इसमें रूरल के प्रोजेक्ट हैं, एग्री के प्रोजेक्ट हैं, पोस्ट हार्वेस्ट मैनेजमेंट के बहुत सारे प्रोजेक्ट हैं हैं जो इसके अंदर एलिजिबल है दोस्तों। इसमें उन्होंने लिखा है कि पोस्ट हार्वेस्ट मैनेजमेंट प्रोजेक्ट जो है वो supply chain service including e marketing platform, warehouses हैं, साइलोस हैं, पैकेजिंग यूनिट्स हैं, एसेइंग यूनिट्स हैं, सॉर्टिंग एंड ग्रेडिंग यूनिट्स हैं, कोल्ड स्टोरेज और कोल्ड चेन है, लॉजिस्टिक फैसिलिटी है, प्राइमरी प्रोसेसिंग सेंटर्स हैं, रिपनिंग चैम्बर्स हैं और वे, वैक्सिंग प्लांट्स हैं। तो ये सारे जो है ये इतने सारे जो है प्रोजेक्ट की लिस्ट है जो इसके अंदर ये अपन कवर मतलब एग्री इंफ्रा में जो है ये कवर होने वाले हैं। और एक उन्होंने आगे और प्रोजेक्ट इसमें बताए हैं, viable project for building community farming asset including organic input production, biostimulant production units, infrastructure for smart and precision agriculture, projects on hub and spoke model. ये सारे जो हैं दोस्तों ये पूरी लिस्ट है, ये आपको साइट पे भी उपलब्ध है और साइट का जो एड्रेस है वो मैंने जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। आप वेबसाइट के एड्रेस से क्लिक करके आप जो है एग्री इंफ्रा की वेबसाइट पे जा सकते हैं और वहाँ पर जो है आपको पूरा डिटेल्ड में सारी जानकारी जो है वो उपलब्ध है, आप वहाँ आराम से इसमें देख सकते हैं दोस्तों। अब अगला जो है इसमें देखते हैं दोस्तों, बैंक और संस्था मतलब बैंक या इंस्टीट्यूशन ऐसे कौन से बैंक हैं जो इसमें एलिजिबल हैं। तो सारे ही उन्होंने जो है इसमें जब लिस्ट दी है तो मेरे ख्याल से इसमें यदि देखेंगे तो सभी को इसमें इंक्लूड कर लिया है, एनबीएफसी और all scheduled commercial banks, scheduled cooperative banks, regional rural banks, small finance banks, non banking financial companies जो हैं एनबीएफसी उनको भी ले लिया है, national cooperative development corporation NCDC को भी ले लिया है और DCCBs with PACS affiliation. ये सारे मतलब इसमें जो है सारी सोसाइटीज़, सारी प्राइवेट बैंक, सारे नेशनलाइज बैंक और सारी एनबीएफसी, ये सभी उन्होंने जो है इसमें कवर कर लिया है। ये सारे लोग जो है इसके अंदर एलिजिबल हैं और ये एग्री इंफ्रा के प्रोजेक्ट को सेंक्शन कर सकते हैं। एग्री इंफ्रा फंड की जो भी प्रोजेक्ट हैं उनको ये फाइनेंस कर सकते हैं दोस्तों। तो आप जो है इसमें कोई भी जो आपके साथ है, कोई भी जिससे भी आपकी ट्यूनिंग है, उस इंस्टीट्यूशन में, उस बैंक में जा कर के आप जो है एग्री इंफ्रा की एप्लीकेशन कर सकते हैं दोस्तों। अब आता है इसमें कि आवेदन कैसे करें। तो ये बहुत इम्पोर्टेंट पॉइंट है दोस्तों कि आवेदन जो है एप्लीकेशन, इसकी ऑनलाइन एप्लीकेशन कैसे की जाए। तो ऑनलाइन एप्लीकेशन के लिए जो है आप agri infra dot D S C dot G O V dot in की वेबसाइट पर जाकर ऑनलाइन पंजीयन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इसमें सिंपली जो है अभी ऑनलाइन लाइव जो है इसमें आगे हम करके दिखा रहे हैं आपको। इसमें सिंपली आपको पहले तो जो है आधार नंबर, मोबाइल नंबर और नाम डाल के एक रजिस्ट्रेशन करना है। वो ओटीपी के माध्यम से जो है आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा और ओटीपी डालने के बाद में आप जब आगे उसमें पेज पे जाएंगे तो अगले पेज पे जो है वो आपको बहुत सारी डिटेल जो है हम इसमें दिखा रहे हैं आपको, वो डिटेल डाल करके जो है आप उसमें अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके रजिस्ट्रेशन के बाद आईडी और पासवर्ड एक मैसेज के माध्यम से प्राप्त होगा, एक टेक्स्ट मैसेज आएगा आपको, उसमें आईडी और पासवर्ड रहेगा। उस आईडी और पासवर्ड को लॉगिन आईडी रहेगा, उससे लॉगिन करके आप जो है इसमें हमारे जो आपका पर्सनल पेज है उसमें जा कर के आप लोन के लिए और एग्री इंफ्रा के जो भी फ़ायदे हैं उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। आईडी और पासवर्ड के द्वारा लॉगिन कर दिए गए फॉर्म को अच्छी तरह से भरना है। अप्लाई करने से पहले प्रोजेक्ट को बैंक से सैंक्शन होना अति आवश्यक है। ये ये जो सबसे लास्ट वाला पॉइंट है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है दोस्तों कि कोई भी प्रोजेक्ट जो है यहाँ एप्लीकेशन यहाँ एग्री इंफ्रा की साइट पर अप्लाई करने से पहले आपको बैंक से सैंक्शन लेना ज़रूरी है। आप जो है अपने सारे प्रोजेक्ट और सारे पेपर के साथ बैंक में अप्लाई करेंगे और बैंक फिर सैंक्शन जब कर दे प्रोजेक्ट को तो उस सैंक्शन के बाद में जो है आप एग्री इंफ्रा की साइट पे उस फ़ायदे के लिए, अपनी सब्सिडी के लिए, इंटरेस्ट सब्सिडी के लिए आप अप्लीकेशन कर सकते हैं दोस्तों। तो हम जो है आगे आपको इसमें दिखा रहे हैं दोस्तों, लाइव दिखा रहे हैं एक वीडियो के माध्यम से कि कैसे हम जो है उसमें अप्लीकेशन कर सकते हैं। दोस्तों एप्लीकेशन करने के लिए जो है हम agri infra dot D A C dot G O V dot in की साइट जो है गवर्नमेंट ने बनाई है, यहाँ से हम जो है एग्री इंफ्रास्ट्रक्चर फण्ड के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो इसके लिए गवर्नमेंट ने एक रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस इसमें जो है रखी है। तो आप देखेंगे नीचे बेनिफिशरी बेनिफिशरी रजिस्ट्रेशन, इसमें जैसे ये नाम डाल दिया गया है, मोबाइल नंबर डाल दिया गया है और ये आधार नंबर डाल दिया गया है। ये रजिस्ट्रेशन, बेनिफिशरी रजिस्ट्रेशन के लिए तीन चीज़ें उन्होंने बोली है। अब मैं इसमें जो है ये सेंड ओटीपी के उस पर मैंने जो है क्लिक कर दिया है दोस्तों। तो अब उन्होंने जो है ये एक ओटीपी का कॉलम निकला है और आप देखेंगे कि ये एक ओटीपी जो है वो भी इसमें अपने को मिल गया है। ये है four eight seven zero five one. तो ये four eight seven zero five one जो ओटीपी है वो मैं इसमें डाल देता हूँ दोस्तों। दोस्तों ओटीपी डालने के बाद में हमको जो है एक नया स्क्रीन पे हम जाएंगे, एक नए उस पर, वहाँ पर जो है हमको ये बहुत सारी डिटेल जो है एक एक करके सारी फिल करना है। जैसे कि इन्होंने जो है बेनिफिशरी टाइप सबसे पहले इन्होंने बताया है कि बेनिफिशरी टाइप क्या है, मतलब किस कैपेसिटी में हमको जो है एप्लीकेशन करना है। ये बहुत सारी कैपेसिटी इसमें दी हुई है दोस्तों। Farmer producer organisation, joint liability group, local body, marketing society, self help group, FPO जो भी है इसके अंदर। लेकिन हम जो है यहाँ फार्मर की कैपेसिटी में एप्लीकेशन करना है, तो ये फार्मर की कैपेसिटी में हो गया। फिर उसके बाद नाम डाल दिया, मोबाइल नंबर तो अपना डला ही है। कैटेगरी जो है वो इसमें तीन कैटेगरी बनाई उन्होंने, एस सी, एस टी और अदर। तो अदर कैटेगरी हम क्लिक कर लेते हैं इसमें। उसके बाद में आधार नंबर डला है, ईमेल आईडी डला हुआ है दोस्तों। फिर बेनिफिशरी का एड्रेस इसमें जो है पूरा डालना है हमको। उसके बाद में फिर आगे हम चलेंगे तो इसमें बैंक का डिटेल, अकाउंट नंबर जो है वो है, आईएफएससी कोड वगैरह, उसका एड्रेस, ये सारी चीज़ें हैं। तो ये जो है दोस्तों ये सारी की सारी चीज़ें जो है हम डाल के यहाँ से जो है हम इसको सबमिट कर देंगे। अब ये सबमिशन में थोड़ा सा टाइम ले रहा है दोस्तों। ये इस तरीके से जो है हम online application agri infra fund का जो गवर्नमेंट ने ऑनलाइन प्रोसेस बताया है उस तरीके से हम इसमें कर सकते हैं।
अब ये दोस्तों आप देखेंगे रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल का मैसेज दे दिया है इन्होंने और बोला है कि योर बेनिफिशियरी रजिस्ट्रेशन नंबर ये है और एक टेक्स्ट मैसेज के थ्रू उन्होंने जो है ये रजिस्ट्रेशन नंबर दिया और प्लस एक पासवर्ड भी दिया दोस्तों। तो ये दोनों चीज़ों से हम जो है इस, इसके अंदर जो है लॉगिन करके हमारा फॉर्म फिल कर सकते हैं। इस तरीके से इसमें ऑनलाइन आवेदन हो सकता है दोस्तों। तो दोस्तों ये लॉगिन आईडी पासवर्ड करके जब अंदर हम जाएंगे हमारे पेज पे तो यहाँ पर जो है ओरिजिनल एप्लीकेशन जो हम करना चाह रहे थे वो पेज खुलेगा। तो अप्लाई फॉर लोन देखेंगे और वो ये सारी जो डिटेल आपके सामने दिख रही है ये सारी हम फिलअप करेंगे। और एक ऑप्शन उन्होंने प्रोजेक्ट रिपोर्ट का डीपीआर का रखा है, पीडीएफ फॉर्म में इसको जो है हमको अपलोड करना है। ये इस तरीके से जो हम सारी डिटेल फिल करके और एंड में सारा बैंक का डिटेल, बेनिफिशरी का कंट्रीब्यूशन, ये सारी चीज़ें जो है आप वहाँ देखेंगे तो आपको मिलेगी। ये सब डिटेल फिट करके हम सबमिट कर देंगे। इस तरीके से ये एप्लीकेशन हो सकता है।